Hey guys, welcome to agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, अभी अभी यहाँ पर एसएससी की यहाँ पर वैकेंसी आई है सीपीओ की, यानी कि sub inspector in Delhi police, और यहाँ पर central arm force police force यहाँ पर एग्जामिनेशन की यहाँ पर वैकेंसी आई है। तो यहाँ पर देखते हैं इस वीडियो को यहाँ पर एंड तक देखिए, जिससे कि आपको पता चले यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या है, कितनी वैकेंसी आई है और कैसे आप इसे आवेदन कर सकते हैं। तो इन सभी बातों के लिए यहाँ पर वीडियो को एंड तक देखिएगा। अब यहाँ पर मेन क्वेश्चन सबसे पहले होगा कि यहाँ पर ये तो Agriculture channel है, मैं आपको यहाँ पर एसएससी की वैकेंसी क्यों बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना होगा कि इस कंपटीशन के ज़माने में आपको ये ध्यान में रखना होगा कि आपने बी Agriculture की है तो आप ग्रेजुएशन है, तो आपको वो सभी एग्ज़ाम देने चाहिए कि जो ग्रेजुएशन बेस पे हैं। तो ये भी यहाँ पर ग्रेजुएशन बेस पे है, तो इसलिए मैं आपको ये वैकेंसी बता रहा हूँ। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर कि जो ये वैकेंसी है ये कब आई थी। ये वैकेंसी यहाँ पर अभी अभी यहाँ पर आई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सत्रह तारीख का ये वैकेशन, ये एडवर्टाइजमेंट है। और यहाँ पर जो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये यहाँ पर सत्रह तारीख से यहाँ पर सोलह जुलाई तक चलेगा। यहाँ पर सत्रह जून से और सोलह जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो लास्ट डेट और जो टाइम है यहाँ पर जिसमें कि आप एप्लीकेशन यहाँ पर भर सकते हैं वो यहाँ पर है सोलह यहाँ पर जुलाई यहाँ पर दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। और ऑनलाइन फीस पेमेंट की अगर हम बात करें तो वो है अट्ठारह तारीख, अट्ठारह जुलाई। तो यहाँ पर चालान के लिए भी यहाँ पर डेट दे रखी है, वो है बीस, यहाँ पर बीस जुलाई यहाँ पर दे रखी है। और यहाँ पर अगर हम बात करें यहाँ पर तो एग्जामिनेशन की, तो एग्जामिनेशन की डेट हमारे यहाँ पर फाइनल हो चुकी है, तो वो है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर उनतीस, उनतीस नौ दो हज़ार बीस से यहाँ पर ये पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस तक चलेगा, यानी कि सितंबर से अक्टूबर तक ये एग्ज़ाम होगा। पेपर सेकंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये एक मार्च दो हज़ार इक्कीस को होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर कि कितनी कितनी वैकेंसी है, ये हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ वैकेंसी से वैकेंसी देख लेते हैं यहाँ पर। तो वैकेंसी जनरली मैं आपको बताऊँ तो एसआई की जो है, यानी कि सब इंस्पेक्टर मेल की, तो मेल की वैकेंसी है यहाँ पर इक्यानवे, एसआई फीमेल की है यहाँ पर अठहत्तर, और जो CAPF है यहाँ पर सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स उसकी है यहाँ पर वन थ्री नाइन फाइव, तेरह सौ पचानवे। यहाँ पर जो टोटल है यहाँ पर वो है फिफ्टीन सिक्सटी फोर। तो इतनी यहाँ पर वैकेंसी है। अब देख लेते हैं यहाँ पर कि स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सब इंस्पेक्टर यहाँ पर पुलिस, दिल्ली पुलिस मेल की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल की यहाँ पर है यहाँ पर thirty two, department candidate four, ex serviceman five और टोटल वैकेंसी है यहाँ पर forty one. E W S, O B C, S C, S T से यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पर कैसी कैसी वैकेंसी है। फीमेल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल, जनरल की है यहाँ पर थर्टी फाइव, ई डब्ल्यू एस की है एट, ओ बी सी सेवनटीन, और S C twelve, S T six और टोटल है यहाँ पर सेवेंटी एट यहाँ पर वैकेंसी है। CAPF की अगर हम बात करें जिसमें कि सबसे ज़्यादा है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेल फीमेल यहाँ पर सब जगह से दे रखा है, C R P F, B S F, I T B P, C I S F और एस एस बी यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी कितनी वैकेंसी है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर ये किस लेवल की पोस्ट है। तो लेवल की मैं पोस्ट की अगर हम बात करूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर सब इंस्पेक्टर इन CAPF ये यहाँ पर लेवल सिक्स की पोस्ट है। थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड से यहाँ पर one lakh twelve thousand four hundred तक ये यहाँ पर ये यहाँ पर आपकी सैलरी जाएगी। और ये यहाँ पर ये ग्रुप बी ग्रुप बी यानी कि नॉन गैजेटेड यहाँ पर पोस्ट है। सब इंस्पेक्टर यहाँ पर मेल और फीमेल यहाँ पर दिल्ली पोस्ट दिल्ली पुलिस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर पे स्केल यहाँ पर लेवल सिक्स का है और थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड से ये भी यहाँ पर one lakh twelve thousand four hundred तक यहाँ पर ये जाएगा। आगे देखते हैं यहाँ पर, तो आगे अगर हम देखें यहाँ पर तो नेशनल नेशनल नेशनलिटी जो रहती है वो सेम है यहाँ पर, इंडिया का सिटीजन और नेपाल और भूटान यहाँ पर जो यहाँ पर हर एग्जाम में आता है वही यहाँ पर है। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव एज है, यहाँ पर ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव आपकी एज यहाँ पर रहनी चाहिए, जिसमें कि एग्जामिनेशन हमेशा की तरह रहता ही है। एस सी एस टी पाँच साल के लिए, ओ बी सी तीन साल के लिए और जो एक्स सर्विसमैन है वो भी तीन साल के लिए यहाँ पर यो एक्सेप्शन होगा। आगे देखते हैं यहाँ पे, तो आगे अगर हम देखें यहाँ पर तो कैसे कैसे एग्जाम रहेगा यहाँ पर वो हम जल्दी से देख लेते हैं। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें यहाँ पर तो सिंपली यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि बैचलर डिग्री यहाँ पर चाहिए सिंपली आपको, यानी कि बीएससी डिग्री से ही आपका काम चल जाएगा। तो आगे हम देखें यहाँ पर आपको लिखा है कि how to apply S S C dot nic dot in में आपको जाना है और वहाँ पे आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। फीस की अगर हम बात करें यहाँ पर तो हंड्रेड रुपये यहाँ पर रहेगी। वुमेन कैंडिडेट और एस सी एस टी और जो एक्स सर्विसमैन है उसके लिए यहाँ पर एग्जाम्प्टेड है, यानी कि जो उनके फीस वो यहाँ पर नेग्लिजिबल है, यानी कि उनके लिए कोई फीस नहीं है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो सेंटर एग्जामिनेशन है यहाँ पर आपको दे रखा है, यहाँ पर आप अपने यहाँ पर जो रीजन है उसके अनुसार आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका एग्जाम कहाँ होगा। आगे बढ़े अगर हम नोटिफिकेशन में तो यहाँ पर जो एग्जामिनेशन है वो सिंपली यहाँ पर इस तरीके से होगा। यहाँ पर जो पेपर है पेपर फर्स्ट होगा यहाँ पर, फिर यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिर पेपर सेकंड होगा और फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। पेपर फर्स्ट की अगर हम बात करें तो जनरली यहाँ पर जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग 50 क्वेश्चन, जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन, एप्टीट्यूड 50 क्वेश्चन और इंग्लिश के 50 क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि 200 क्वेश्चन रहेंगे और दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर है, यहाँ पर 0.25 यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यहाँ पर है ये कि यहाँ पर टोटल आपको दो घंटे का आपको टाइम मिल रहा है, यहाँ पर बिल्कुल ओवरऑल आपको टाइम मिल रहा है। पेपर सेकंड की अगर हम बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्रीहेंशन रहेगा, यहाँ पर 200 क्वेश्चन रहेंगे और 200 मार्क्स का ही ये रहेगा और यहाँ पर ये दो घंटे का रहेगा।
आगे बढ़ते हैं अगर हम, तो यहाँ पर आपने डेट देख ली, ये आपका यहाँ पर सिलेबस है जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग का, जनरल नॉलेज जनरल अवेयरनेस का और क्वांटिटी एप्टीट्यूड का, और यहाँ पर इंग्लिश कंप्रीहेंशन और पेपर सेकंड इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश कंप्रीहेंशन का। फिजिकल स्टैंडर्ड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर मेल, मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर उनके लिए यहाँ पर 170 यहाँ पर सेंटीमीटर की यहाँ पर हाइट चाहिए रहेगी। चेस्ट की यहाँ पर अनएक्सपेंडेड 80 है और एक्सपेंडेड यहाँ पर 85 की है। जो यहाँ पर हिली रीजन की जो एरिया है यानी कि गढ़वाल, कुमाऊं, हिमाचल प्रदेश, गोरखास, डोगरास, मराठा, Kashmir valley, Leh Ladakh region, north eastern state और सिक्किम के लिए यहाँ पर एग्जाम्प्टेड है, यानी कि उनके लिए जो हाइट है वो यहाँ पर 5 सेंटीमीटर कम है, यानी कि 165 है। अनएक्सेप्टेड यहाँ पर जो चेस्ट है यहाँ पर वो 80 है और एक्सपेंडेड यहाँ पर 85 है। शेड्यूल्ड ट्राइब की अगर मैं बात करूँ तो 162.5 है और यहाँ पर फीमेल के लिए 157 है। और यहाँ पर सिंपली यहाँ फीमेल कैंडिडेट में ही जो हिली एरियाज़ में और जो सिक्किम तक एरियाज़ हैं उनके लिए है 155। शेड्यूल्ड ट्राइब की अगर मैं बात करूँ तो 154 उनकी हाइट चाहिए रहेगी। यहाँ पर जो फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट है उसके लिए गाइज यहाँ पर जो 100 मीटर की रेस यहाँ पर 16 सेकंड में आपको तय करनी पड़ेगी। 1.6 किलोमीटर रेस यहाँ पर 6.5 मिनट में, लॉन्ग जंप यहाँ पर 3.65 मीटर जो कि 3 चांस में आपको तय करनी पड़ेगी। हाई जंप की अगर मैं बात करूँ तो 1.2 मीटर 3 चांस आपको मिलेंगे। शॉर्ट पुट यहाँ पर, यहाँ पर 4.5 मीटर यहाँ पर 3 चांस आपको इसमें भी मिलेगी। फीमेल के लिए यहाँ पर 100 मीटर की रेस 18 सेकंड, 800 मीटर रेस 4 मिनट में, लॉन्ग जंप 2.7 मीटर 3 चांस मिलेंगे इसमें भी, और हाई जंप यहाँ पर 0.9 मीटर 3 चांस मिलेंगे इसमें भी। तो गाइज यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से रहेगा। आई साइट भी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए यहाँ पर सिक्स बाय सिक्स, और इस तरीके से यहाँ पर ये पूरा नोटिफिकेशन है। टैटू की अगर हम बात करें यहाँ पर तो टैटू जो है यहाँ पर वो कंटेंट टैटू और लोकेशन और साइज यहाँ पर आपको दे रखा है कि किस किस तरीके से यहाँ पर टैटू अगर है आपके तो किस किस तरीके से यहाँ पर रहेंगे। तो यह है यहाँ पर नोटिफिकेशन। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो यहाँ पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा। Thanks for listening and have a great day.